नमस्कार। क्या आपने कभी सोचा है कि जीवन क्या है? आप अपने आसपास जीव जंतुओं को जीवित कैसे बोलते हैं? आप इंसानों और जानवरों को चलते हुए देखते हैं तो आप कहते हैं कि वो जीवित हैं। आप पेड़ पौधों को उगते हुए देखते हैं तो आप कहते हैं कि वो जीवित हैं। आप पक्षियों या मक्खियों और मच्छरों को उड़ते हुए देखते हैं तो आप कहते हैं कि वो जीवित हैं। हम किसी भी जीव के हिलने डुलने या गति करने की प्रक्रिया से यह कह पाते हैं कि वह जीवित है। जानवर खाना ढूँढने के लिए और दूसरे जानवरों से बचने के लिए गति करते हैं। पेड़ पौधे सूर्य की रोशनी पाने के लिए एक विशिष्ट दिशा में उगते हैं। ये सब हमको दर्शाता है कि ये सब जंतु जीवित हैं। गति करने या विशिष्ट दिशा में उगने के सिवा और भी ऐसी बातें हैं जो हमको बताती हैं कि कुछ जीवित है। क्या आप जानते हैं कि अगर आपकी आँख में बहुत तेज रोशनी डाली जाए तो आपकी आँख का छिद्र अपने आप छोटा हो जाता है? और अगर आप गलती से किसी भी बहुत गर्म वस्तु को छू ले तो आपका हाथ अपने आप झटके से उस वस्तु से दूर हट जाता है। इन सब उदाहरणों से हम ये कह सकते हैं कि पर्यावरण में परिवर्तन से होने वाली प्रतिक्रिया हर जीव जंतु द्वारा सावधानी से नियंत्रित की जाती है। क्लास में टीचर ना हो तो आप अपने दोस्तों से तेज आवाज़ में बात करते हैं, पर वहीं अगर क्लास में टीचर आ जाए तो आप फुसफुसा के बात करने लगते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि यह प्रक्रियाएँ पर्यावरण में परिवर्तन के अभिज्ञान पर निर्भर करती हैं और उसी से प्रेरित होती हैं। इस पाठ में हम जानवरों और पौधों में ऐसी प्रक्रियाओं की चर्चा करेंगे जिनसे हम पर्यावरण के परिवर्तनों को भाप पाते हैं और उसके परिणाम स्वरूप उन तंत्रों का उपयोग कर पाते हैं जो नियंत्रण और समन्वय के कार्य करते हैं। आइए देखते हैं।
क्या आपने कभी सोचा है कि हम सर्दियों के समय गर्म कपड़े क्यों पहनते हैं? ऐसा इसलिए है क्योंकि सर्दियों के समय हमें ठंड लगती है और इसी ठंड से बचने के लिए हम गर्म कपड़े पहनते हैं। पर सवाल यह है कि हमें ठंड लगती क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारे शरीर में तंत्रिका तंत्र होता है। यही तंत्रिका तंत्र हमें चीज़ों को समझने और उनके अनुसार प्रतिक्रिया करने में मदद करता है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।
अब अगर हम ठंड महसूस करने को समझें तो कुछ इस प्रकार है। हम ठंड इसलिए महसूस करते हैं क्योंकि तंत्रिका तंत्र हमारे वातावरण और हमारे मस्तिष्क के तापमान का निर्णय करता है और फिर हमारा मस्तिष्क हमें ठंड का एहसास कराता है तथा प्रतिक्रिया देता है कि अधिक कपड़े पहनने हैं। क्या आपके माता या पिताजी ने कभी कुछ ऐसा अच्छा खाना बनाया है जिसकी खुशबू के कारण आप रसोई घर में चले गए हों? क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा होता क्यों है? इसका कारण है ग्राही, जिससे हमारा शरीर स्वाद और गंध पहचानता है। इसे कॉपी में नोट कर लें। ग्राही दो प्रकार के होते हैं, घ्राण ग्राही, गंध पता करने वाले ग्राही तथा रस संवेदी ग्राही, स्वाद पता करने वाले ग्राही। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। कल्पना कीजिए कि एक बल्ब बिजली के बोर्ड से तार और प्लग के द्वारा जुड़ा हुआ है। जब हम सॉकेट का स्विच ऑन करेंगे, तब विद्युत प्लग के तार से बल्ब तक पहुंचेगा। इसी प्रकार हमारे शरीर में तंत्रिका कोशिका के द्वारा संदेश मस्तिष्क तक जाता है और मस्तिष्क से कोशिकाओं तक जाता है और हम क्रिया करते हैं। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें। चलिए अब तंत्रिका कोशिका की संरचना देखते हैं। इसमें कोशिका पिंड होता है, इसमें केंद्रक होता है जो और कोशिकाओं की तरह कार्य करता है, इसमें द्रुमिका होता है जिससे विद्युत आवेग कोशिका पिंड तक जाते हैं, इसमें तंत्रिकाक्ष होते हैं जो इन आवेगों को और आगे लेकर जाते हैं, फिर तंत्रिका के अंत से संकेत आगे पहुँचते हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। तो एक पूर्ण तंत्रिका कोशिका अपने भागों के साथ कुछ इस प्रकार दिखाई देगा। कल्पना कीजिए बिजली का करंट एक तार से बह रहा है। जिस प्रकार बिजली तार द्वारा बहती है, उसी प्रकार शरीर में तंत्रिका कोशिकाओं से तंत्रिका आवेग बहता है। यह आवेग द्रुमिका से कोशिकाओं तक जाता है और तंत्रिकाक्ष से होते हुए इसके अंतिम सिरे तक पहुँच जाता है। तंत्रिकाक्ष के अंत में ये विद्युत आवेग कुछ रसायनों का उत्पाद करते हैं।
यह रसायन एक तंत्रिका कोशिका से दूसरी कोशिका तक संगम बनाते हैं, जो कि अंतर्ग्रथन कहलाता है। यह अंतर्ग्रथन हर तंत्रिकांश के अंत में उपस्थित होते हैं। उत्तीर्ण होते हुए यह रसायन आवेग में बदल जाते हैं और आगे चलते हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। कल्पना कीजिए कि कोई आपको डरा देता है तो क्या होगा? शायद यह होगा, आप डर जाएँगे। तो ये अचानक घबराना किस प्रकार में आएगा? जानबूझकर या अनजाने में? यदि घबराना जानबूझकर होता है तो इसे कहते हैं ऐच्छिक अनुक्रिया और कार्य, क्योंकि यह आप चाहते थे। यदि यह अनजाने में होता है तो इसे कहते हैं अनैच्छिक अनुक्रिया या कार्य। अनुक्रिया तीन प्रकार की होती हैं, ऐच्छिक, जो हम चाहते हैं, जैसे कि लिखना, पढ़ना इत्यादि। अनैच्छिक, जो कि आप अपने आप होती है, जैसे कि सांस लेना, दिल धड़कना इत्यादि। प्रतिवर्ती अनुक्रिया, जो कि हमारे इच्छा के विरुद्ध होती है, जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। हमने देखा कि अनुक्रिया तीन प्रकार की होती है, जो कि कुछ इस प्रकार है। ऐच्छिक क्रिया, अनैच्छिक क्रिया और प्रतिवर्ती क्रिया। जैसे कि आप इस चित्र में देख सकते हैं, एक अनुक्रिया हमारे इच्छा के अनुसार हो रही है, जैसे मैदान में फुटबॉल पे किक मारना। दूसरी अनुक्रिया आपकी इच्छा के विरुद्ध हो रही है, जैसे आपकी आँखों का पलक झपकाना। लेकिन प्रतिवर्ती क्रिया के बारे में आप क्या कहेंगे, इच्छा के अनुसार और इच्छा के विरुद्ध? एक उदाहरण लेकर इसे समझते हैं। कल्पना कीजिए, आप उबलते हुए पानी के ग्लास को उठाने की कोशिश करते हैं। इसके बाद हमारे मस्तिष्क में होने वाली घटनाएँ कुछ इस प्रकार होंगी। उबलते हुए पानी को छूने से गर्मी महसूस होगी। यह गर्मी मेरे हाथ को नुकसान पहुँचा सकती है। मुझे अपना हाथ खींच लेना चाहिए, क्योंकि हमारे मस्तिष्क को इस जानकारी को संसाधित करने में कुछ समय लगता है। हमारा शरीर हमारी मेरु रज्जु की कार्रवाई के तहत प्रतिक्रिया करता है। तो इस पूरे प्रक्रिया में क्या हुआ? हमारे ऊतकों को जलने से बचाने के लिए अचानक हमारा हाथ दूर चला जाएगा।
अब याद रखें, जब हमने उबलते पानी के ग्लास को छुआ था तो हमने वहाँ प्रतिवर्ती अनुक्रिया देखा था। प्रतिवर्ती चाप, संवेदी तंत्रिका कोशिका और मांसपेशी तंत्रिका कोशिका, जिसे हम मोटर तंत्रिका कोशिका भी कहते हैं, के बीच एक संबंध है, जिसके कारण प्रतिक्रिया तत्काल होती है। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें। चलिए अब एक प्रश्न देखते हैं। जानवरों में प्रतिवृत्ति चाप क्यों विकसित हुई है? वीडियो को यहाँ रोकें और चर्चा करें। चलिए अब इसका हल देखते हैं। प्रतिवृत्ति चाप जानवरों में विकसित हुए हैं क्योंकि मस्तिष्क की विचार प्रक्रिया उतनी तेज नहीं है। वास्तव में कई जानवरों के पास सोचने के लिए आवश्यक जटिल न्यूरॉन नेटवर्क बहुत कम या कोई भी नहीं है। इसलिए यह संभावना है कि प्रतिवृत्ति चाप वास्तविक विचार प्रक्रियाओं के अभाव में काम करने के लिए कुशल तरीके के रूप में विकसित हुए हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। जब हम लिखते हैं तो हमारे हाथ और हमारे मस्तिष्क के बीच समन्वय की आवश्यकता होती है। यह समन्वय प्रणाली हमारे तंत्रिका तंत्र द्वारा संचालित की जाती है। मनुष्य में दो प्रकार के तंत्रिका तंत्र होते हैं। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, इसमें मस्तिष्क और मेरु रज्जु शामिल है। परिधीय तंत्रिका तंत्र, इसमें कपाल और मेरु तंत्रिका शामिल है। कपाल हमारे सिर के अंदर मस्तिष्क से उत्पन्न होने वाली पेशी है और मेरु तंत्रिका ऐसी पेशी है जो हमारे मेरु रज्जु से निकलती है और हमारे पूरे शरीर में फैल जाती है। मस्तिष्क और मेरु रज्जु शरीर के सभी भागों से जानकारी प्राप्त करते हैं और इसे एकत्रित करते हैं। फिर इस सूचना के आधार पर मस्तिष्क मांसपेशियों को संदेश भेजता है। दोनों तंत्रिका तंत्र एक साथ समन्वय करते हैं, जिसमें परिधीय तंत्रिका तंत्र केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के शरीर के अन्य हिस्सों के साथ संवाद करने में मदद करता है। यही कारण है कि मस्तिष्क हमारी सोच के आधार पर कार्रवाई करता है। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें।